चेतना के चार स्तर होते हैं। मनोवैज्ञानिक कहते हैं चेतना के चार अवस्थाएं होते हैं। अब अंतिम बात मैं कह रहा हूं, कौन कौन अवस्था होता है? पहला जागृत। देखो मनोवैज्ञानिक है उसकी बात कह रहे हैं। चेतना की चार अवस्थाएं हैं। पहला होता है, क्या होता है पहला? जागृत अवस्था। जागृत अवस्था में क्या होता है? जहां कर्ता का भाव होता है। जागा है ना, मैं यह कर रहा हूं गुरुजी, मैं यह कर रहा हूं, मैं दिन भर काम करता हूं। राहुल नहीं करता है, वह नहीं करता है, मैं करता हूं, कहता है ना। तो यह कर्ता का भाव जागृत अवस्था में कर्ता का भाव है। दूसरा होता है भाव स्वप्न। स्वप्न में जो होता है सभी कुछ खत्म हो जाता है। न वह ब्राह्मण है, न वैश्य है, न शूद्र है, न राष्ट्रपति है, न चपरासी है, न बड़ा है, न छोटा है। वह सब स्वप्न अवस्था में है, सोयावस्था में है। वहां कोई बड़ा छोटा नहीं होता है, सब सो गया स्वप्न। तीसरा जो होता है सुसुप्ति अवस्था होता है। यहां पर स्वप्न खो जाता है सुसुप्ति अवस्था में, लेकिन अहंकार रहता है। यह जो सुसुप्ति जो है नकारात्मक है। श्वास तुम्हारा चलता है, भोजन तुम्हारा पचता है, रक्त का शोधन होता है, फेफड़ा चलता है, अंदर शरीर की सारी स्वयंसेवी क्रियाएं अपना कर्म करती है। सुषुप्ति में तुम नहीं रहते हो, तुम नहीं रहते हो, अहंकार तो रहता है। अहंकार भी चला जाता है, यहां पर अहंकार नहीं रहता है, लेकिन नकारात्मक दशा है यह। सुषुप्ति सकारात्मक है। चौथी दशा जो होती है तुरीयावस्था होती है। तुरीयावस्था ही यह परम परम अवस्था है। जागृत जैसा जागृत है, सुसुप्ति जैसा शांत है, सुसुप्ति जैसा गहरा निद्रा है, और गहरा स्वप्न, गहरा निद्रा भी है, शांति है, लेकिन एक ही अंदर है। गहरी निद्रा में यहाँ अंधकार नहीं है, वहां पर गहरी निद्रा में अंधकार रहता है निद्रा में।
अंधकार अंधकार चारों ओर देखे। तुरीयावस्था में अंधकार नहीं रहता है, प्रकाश प्रकाश रहता है। इसीलिए कहते हैं तुरीयावस्था। जो कि तुरीयावस्था में रहते हैं, तुरीयावस्था में प्रकाश रहता है। और यही अवस्था जो है अहोभाग की अवस्था है, धन्य की अवस्था है, चैतन्य की अवस्था है और मुक्त चैतन्य की अवस्था है। तुरीयावस्था परम चैतन्य की अवस्था है। तो यह चार अवस्थाएं हैं। तो आज 10 को कहे यही आकि न वह जागता है, न सोता है, न पलक झापता है, न पलक को बंद भी करता है। आश्चर्य है ज्ञानी की कैसी उत्कृष्ट दशा होती है।